Hello and welcome friends, welcome to Pharmaveda Gyan. तो AIIMS Raebareli में जो है नई वैकेंसी आई है, जो कि Group 'B' और Group 'C' की वैकेंसी रहेगी। तो डिटेल पर बात करेंगे, क्या क्वालिफिकेशन है, कौन-कौन सी वैकेंसी आई है, किस तरीके से आपको फॉर्म फिलअप करना है, किस तरीके से आपको इसके Notes, Syllabus और जितना भी स्टडी मटेरियल है वो किस तरीके से प्रोवाइड हो पाएगा। तो ये जो वैकेंसी रहेगी AIIMS Raebareli की रहेगी, सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया वैकेंसी रहेगी। सारी चीज़ें हम जानेंगे, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं ये जो वैकेंसी आपकी रहेंगी असिस्टेंट अकाउंटेंट ऑफिसर की, तो Group 'B' की वैकेंसी लेवल 7 की रहेगी, टोटल पोस्टें जो है 2 रहेंगी। इसके बाद असिस्टेंट इंजीनियर की, जिसमें कि एक वैकेंसी है। इसके बाद स्पीच थेरेपी की एक वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। साथ में डेंटल हाइजीनिस्ट की जो है इसमें आपको 2 वैकेंसी देखने को मिलेगी। डाइटिशियन की जो है एक वैकेंसी दिखेगी। Executive असिस्टेंट की Group 'B' की पोस्ट रहेगी, लेवल 6 की वैकेंसी रहेगी और टोटल वैकेंसी 6 इसमें आपको देखने को मिलेगी। तो काफ़ी वैकेंसी आपके लिए भी रहेंगी, तो आप लोग वीडियो पूरा एंड तक ज़रूर देखें। क्वालिफिकेशन पर भी बात करेंगे, Syllabus पर भी बात करेंगे और आगे किस तरीके से आपको Notes प्रोवाइड होंगे उस पर भी हम बात करेंगे। जूनियर अकाउंट ऑफिसर की 4 वैकेंसी है, जूनियर इंजीनियर की 2 वैकेंसी है, जूनियर इंजीनियर सिविल की 2 वैकेंसी, इलेक्ट्रिकल की 2 वैकेंसी और जूनियर हिंदी ऑफिसर की 1 वैकेंसी, जूनियर स्टोर ऑफिसर की देखिए लेवल 6 की है, 6 वैकेंसी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। लाइब्रेरियन ग्रेड 3 की वैकेंसी 1 है, ऑटोमेट्रिशियन की जो है 2 वैकेंसी रहेगी, परफ्यूमिस्ट की जो है 2 वैकेंसी रहेगी, पर्सनल असिस्टेंट की जो है 3 वैकेंसी रहेगी। प्राइवेट सेक्रेटरी की आप देख सकते हैं 2 वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। इसके साथ ही प्रोग्रामर की जो है 3 वैकेंसी रहेंगी, हिंदी ऑफिसर की 1 वैकेंसी है, सीनियर टेक्नीशियन की 2 वैकेंसी है और जो आपका लैब असिस्टेंट रहते हैं, लैब टेक्नीशियन रहते हैं, तो उनकी भी वैकेंसी जो है निकाली गई है। तो टेक्नीशियन की जो है लेबोरेटरी टेक्नीशियन की 22, 22 वैकेंसी है, लेवल 6 की वैकेंसी रहेगी, 11 अनरिजर्व पोस्टें आपकी रहेंगी, तो मतलब 22 पोस्ट आपकी रहने वाली है। तो इसका अगर आपको Notes, Previous year question paper, study material अगर कुछ भी आपको इसका रिगार्डिंग चाहिए तो आपको जो है यहाँ पे WhatsApp नंबर दिख रहा होगा, तो इसमें हम आपको सारी चीज़ें जो है कोर्स के अंदर प्रोवाइड कराएंगे। जो कोर्स के चार्जेस रहेंगे वो आपके 299 रहेंगे, ठीक है। तो 299 में हम आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड करा देंगे। टेक्नीशियन ओटी की 20 पोस्टें रहेंगी टेक्नीशियन की, देखिए यहाँ पे आप देखें एक पोस्ट रहेगी, तो अलग-अलग पोस्ट रहेंगी। क्वालिफिकेशन भी, भी हम बात करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रेडियोलॉजिस्ट की पोस्ट रहेगी, 7 पोस्टें हैं। रेडियोथेरेपी की जो है 4 पोस्ट आपको रहेगी। Hospital Attendant, देखिए लेवल वन की पोस्ट है, जिसमें कि 18 पोस्टें आपकी Hospital Attendant में आपकी निकाली गई हैं AIIMS Raebareli में। इसके बाद जूनियर मेडिकल रिकॉर्ड ऑफिसर की एक पोस्ट है, लैब अटेंडेंट की जो है एक पोस्ट आपको देखने को मिलेगी, लैब टेक्नीशियन की जो है एक पोस्ट दिखेगी, लॉन्ड्री सुपरवाइज़र की एक पोस्ट है, लोअर डिवीज़न क्लर्क की एक पोस्ट है, मॉर्चुरी अटेंडेंट की दो पोस्ट आपको दिखेंगी। फार्मासिस्ट की भी जो है इसमें आपको पोस्टें देखने को मिलेंगी जो कि सात रहेंगी। स्टेनोग्राफर की जो है पाँच पोस्टें, स्टोर कम क्लर्क की दो पोस्टें और अपर डिवीज़न क्लर्क की जो है दस पोस्टें रहेंगी। मतलब टोटल इसमें डेढ़ सौ के करीब हैं जो है पोस्ट इसमें रहने वाली। तो सभी के हमने देख लिए कौन कौन सी पोस्ट है। अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन आपकी किस तरीके से रहेगी। तो इसमें जो है सबसे पहले आपका असिस्टेंट अकाउंटेंट में जो मांगा गया है graduate आप लोग होने चाहिए कॉमर्स से पचपन प्रतिशत के साथ, दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको। और इसके साथ ही जो है असिस्टेंट इंजीनियर में जो है आपको सिविल में graduate होने चाहिए और पाँच साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तो ये पोस्ट आपकी रहेंगी, तो आप लोग देख सकते हैं। तो सीधे मैं आपको जो मेन मेन वैकेंसियाँ रहेंगी उनके बारे में बात करते हैं। तो डाइटिशियन में जो है एमएससी आप होने चाहिए home science, food and nutrition, MSc clinical nutrition dietary से। इसके साथ ही बात करें Executive असिस्टेंट, तो इसमें आप लोग क्या होने चाहिए, सिर्फ डिग्री होनी चाहिए, कोई भी फील्ड की आप डिग्री होनी चाहिए और कंप्यूटर को आपको ऑपरेट करना, चलाना और नॉलेज आपके पास होनी चाहिए। किसी भी प्रकार का कंप्यूटर का सर्टिफिकेट इसमें नहीं मांगा गया है, सिर्फ आप graduate होने चाहिए। इसके साथ ही जूनियर अकाउंट्स ऑफिसर की जो है इसमें वैकेंसी रहेगी, graduate कॉमर्स के और दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए account working in government organisation. Then इसके बाद जूनियर इंजीनियर की, तो इसमें graduate होने चाहिए इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल इंजीनियरिंग में और पाँच साल का जो है इसमें एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। तो जूनियर इंजीनियर सिविल की आप देख सकते हैं, इसमें आपका दो साल का जो है एक्सपीरियंस मांगा जाएगा, तो ये आपका इंजीनियरिंग की रहेंगी, ठीक है। इसके बाद जूनियर हिंदी ऑफिसर में जो है मास्टर्स आप होने चाहिए हिंदी और इंग्लिश में, कंपलसरी इसमें जो है रहेगा। जूनियर स्टोर ऑफिसर, तो इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है आप graduate होने चाहिए और पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए मटेरियल मैनेजमेंट में, ठीक है। तो इन दोनों में से आप लोग जो है एक आपका होना चाहिए, मटेरियल मैनेजमेंट आपका जो है ग्रेजुएशन में एक सब्जेक्ट होना चाहिए, ठीक है। तो मटेरियल मैनेजमेंट होना चाहिए या फिर आपका तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए स्टोर हैंडलिंग एंड प्रेफरेंस। मतलब क्या मांगा जा रहा है, पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आप मटेरियल मैनेजमेंट में हैं तो आपसे जो है एक्सपीरियंस नहीं मांगा जाएगा, अगर आप सिर्फ ग्रेजुएशन है तब आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। लाइब्रेरियन ग्रेड थ्री की वैकेंसी रहेगी, graduate आप लोग होने चाहिए लाइब्रेरी साइंस से। इसके साथ ही हम बात करें ऑटोमेटिशियन की, तो बीएससी ऑटोमेटिकल टेक्नीशियन से आप होने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद पर्सनल असिस्टेंट, तो इसमें आपके पास सिर्फ डिग्री होनी चाहिए, कोई भी फील्ड से चल जाएगी, और इसमें सिर्फ आपका स्किल टेस्ट रहेगा और ये आपका हिंदी टाइपिंग और इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट रहेगा। मतलब graduate कैंडिडेट्स इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। प्राइवेट सेक्रेटरी, जो कि प्राइवेट सेक्रेटरी में graduate आप लोग होने चाहिए किसी भी फील्ड से, और इसमें भी आपका टाइपिंग टेस्ट रहेगा हिंदी और इंग्लिश दोनों में, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें रहेंगी। प्रोग्रामर में जो है आप बीटेक होने चाहिए, बीटेक होने चाहिए और कंप्यूटर साइंस या फिर कंप्यूटर इंजीनियरिंग या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन साइंस और मैथ से आप लोग होने चाहिए, और pro post graduation in computer application, ठीक है। तो इन दोनों में से अगर आप एक भी चीज़ है तो आप लोग इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। हिंदी ऑफिसर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मास्टर्स आपका होना चाहिए हिंदी में, ठीक है। तो सब्जेक्ट आपका हिंदी होना चाहिए। इसके बाद सीनियर टेक्नीशियन लेबोरेटरी, देखिए एज लिमिट भी आप लोग साथ में देखते रहिए, तो ये मैंने स्किप कर दिया तो वो आप लोग देख लीजिएगा। और इसमें आपका बीएससी मांगा गया है मेडिकल टेक्नोलॉजी और इक्विवेलेंट, ठीक है, जिसमें कि 10 साल का जो है एक्सपीरियंस मांगा गया है क्योंकि ये सीनियर की पोस्ट है। टेक्नीशियन की अगर हम बात करें तो इसमें आपका बीएससी मांगा गया है मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी और इक्विवेलेंट, ठीक है। तो इसमें आपका जो है 5 साल का एक्सपीरियंस मांगा जाएगा। अगर आपके पास बीएससी इन एमएलटी है, अगर आपका डीएमएलटी है, डिप्लोमा है, तो 8 साल का एक्सपीरियंस मांगा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्वालिफिकेशन भी देख सकते हैं, एक्सपीरियंस देख सकते हैं। इसके बाद ओटी टेक्नीशियन की भी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी, बीएससी ओटी टेक्नीशियन, ठीक है। तो इसमें या तो आपका बीएससी ओटी टेक्नीशियन होना चाहिए, एक्सपीरियंस बीएससी वालों के लिए नहीं रहेगा ओटी टेक्नीशियन, या फिर आपका ट्वेल्थ प्लस आपका सब्जेक्ट है और उसमें आपका 5 साल का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है ऑपरेशन थिएटर और रिकॉग्नाइज्ड हॉस्पिटल और मेडिकल इंस्टीट्यूट से, तब आप लोग जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो 5 साल का एक्सपीरियंस किसके लिए मांगा जाएगा, जिसके पास ट्वेल्थ के बाद सीधे उसने जो है या तो डिप्लोमा करा है या फिर कहीं मेडिकल में प्रैक्टिस करी है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपकी रहेंगी। इसके बाद आपका ये भी आपका सेम रहेगा, तो बैचलर डिग्री इसमें आपकी होनी चाहिए। Then इसके बाद रेडियोलॉजी की वैकेंसी रहेगी, जिसमें कि 3 साल का जो है इसमें रेडियोग्राफी में अगर आपका है तो तब आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। डिप्लोमा है तो 2 साल का जो है आपके पास एक्सपीरियंस जो है इसमें मांगा जाएगा। इसके बाद जो है ये भी आपका सेम है, graduate हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा है तो 2 साल का एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए। अब आपका आता है Hospital Attendant. देखिए 18 से 30 साल की एज लिमिट रहेगी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए। एससी एसटी ओबीसी को जो है छूट मिलती है आयु सीमा में, आप सभी को पता है। इसमें आपका 10वीं पास आप लोग होने चाहिए मिनिमम, और साथ में आपके पास क्या होना चाहिए, सर्टिफिकेट होना चाहिए हॉस्पिटल सर्विस का।
देखिए हॉस्पिटल सर्विस का जैसे फर्स्ट एड का जो सर्टिफिकेट होता है, अलग अलग जो संस्थाएं उपलब्ध कराती हैं वो अगर आपके पास सर्टिफिकेट है, जैसे रेड क्रॉस द्वारा आपको फर्स्ट एड का इमरजेंसी का जो सर्टिफिकेट दिया जाता है, अगर आपके पास वो है तो तब आप अप्लाई कर सकते हैं, या फिर सेंट जोन एम्बुलेंस का अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तब भी आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जूनियर मेडिकल रिकॉर्ड ऑफिसर की वैकेंसी आपको इसमें देखने को मिलेगी, जिसमें कि बीएससी मांगा गया है मेडिकल रिकॉर्ड से, या फिर अगर आपने बारहवीं पास करी है तो इसमें आपके पास डिप्लोमा या सर्टिफिकेट होना चाहिए और दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए मेडिकल रिकॉर्ड ऑफिसर का। इसके साथ ही लैब अटेंडेंट की, जिसमें कि डीएमएलटी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। लैब टेक्नीशियन में देखिए, लैब टेक्नीशियन में क्या मांगा गया है, बारहवीं पास और डीएमएलटी, ठीक है। तो डीएमएलटी मतलब मिनिमम क्वालिफिकेशन डीएमएलटी है, बीएमएलटी वाले भी कर सकते हैं, मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी वाले, बीएससी एमएलटी जिसने भी करा है तो वो सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपका जो है एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। लॉन्ड्री सुपरवाइज़र में बारहवीं पास होना चाहिए और आपके पास डिप्लोमा या सर्टिफिकेट होना चाहिए। लोअर डिवीज़न क्लर्क में बारहवीं पास और टाइपिंग टेस्ट इसमें रहेगा, ठीक है। तो इसमें सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। मॉर्चुरी अटेंडेंट में बारहवीं पास होने चाहिए और भी कुछ इसमें एक्सपीरियंस मांगा, देखिए यहाँ पे लिखा है डिज़ायरेबल, अगर है तो तो भी ठीक है, नहीं है तो भी ठीक है। लेकिन अगर आपके सत्तर मार्क्स आए और दूसरे बंदे की भी सत्तर मार्क्स आए, दोनों के सत्तर आए और उसके पास सर्टिफिकेट है तो उसको जो है प्रेफरेंस दी जाएगी। इस बात का हमेशा आप लोग ध्यान रखिएगा। इसके बाद फार्मासिस्ट की वैकेंसी है, minimum qualification diploma in pharmacist होना चाहिए, रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होने चाहिए और डिज़ायरेबल रहेगा अगर आपके पास एक्सपीरियंस है मैन्युफैक्चरिंग, स्टोरिंग, टेस्टिंग या फिर ट्रांसफ्यूजन फ्लूइड में, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं है, डिज़ायरेबल का मतलब मैंने आपको बता दिया और ये सारी चीज़ें रहेंगी। स्टेनोग्राफर में बारहवीं पास जो है अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद स्टोर कम क्लर्क में जो है आपके पास जो है ग्रेजुएट होने चाहिए और एक साल का जो है अनुभव आपके पास होना चाहिए हैंडलिंग स्टोर या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन, ठीक है। तो ये आपका डिज़ायरेबल क्राइटेरिया रहेगा। अपर डिवीज़न क्लर्क की जो वैकेंसी है इसमें आपका जो है क्या मांगा जाएगा, सिर्फ ग्रेजुएट कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं और कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए, टाइपिंग टेस्ट भी इसमें जो है आपका रहेगा। क्वालिफिकेशन हमने सारी चीज़ें देख ली। तो इसका अगर आपको Notes चाहिए, Syllabus चाहिए, Previous year question paper चाहिए तो आप लोग जो है कमेंट कर सकते हैं, या फिर आपको जो ये नंबर फ्लैश हो रहा होगा इस नंबर पे आप लोग जो है मैसेज करके आपको सारा कोर्स के अंदर हम आपको सारी चीज़ें जो है प्रोवाइड करा देंगे। जो चार्जेस रहेंगे वो आपके टू डबल नाइन रहेंगे, ठीक है। तो टू डबल नाइन में आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड हो जाएंगी। फ़ीस की बात करें तो अनरिजर्व और ओबीसी के लिए तीन हज़ार रुपये फ़ीस रहेगी, ठीक है। प्लस जीएसटी की बात करें तो पैंतीस सौ चालीस रुपये आपकी फ़ीस रहेगी और ओबीसी के लिए एस सी, एस टी और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स के लिए सत्रह सौ सत्तर रुपये जो है फ़ीस इसमें आपको देनी पड़ेगी, ठीक है। तो फीस थोड़ा बहुत ज़्यादा ही इसमें आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि AIIMS की हमेशा फ़ीस ज़्यादा ही रहती है, कहीं दो हज़ार कहीं तीन हज़ार, तो साढ़े तीन हज़ार तक आपको इसमें फ़ीस देखने को मिलेगी। तो एग्ज़ाम सेंटर भी आप लोग देख लीजिए कहाँ कहाँ रहेगा, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद, बेंगलुरु, लखनऊ, पटना, गुवाहाटी, जम्मू, जयपुर, छत्तीसगढ़ और भोपाल। तो बारह जो है आपके एग्ज़ाम सेंटर रहेंगे। एग्ज़ाम किस तरीके से रहेगा, सीबीटी मोड में आपका जो है एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। आयु सीमा में देखिए हमने अभी एज लिमिट देख ली, जैसे कहीं तीस साल लिखा था मैक्सिमम, तो उसमें जो है अगर आप एससी हैं, एसटी हैं तो पाँच साल की आपको छूट मिलेगी। तो आप जो है पैंतीस साल तक अगर आप हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और ओबीसी अगर आप हैं तो तीन साल का, फिजिकल हैंडीकैप है तो दस साल का जो है इसमें छूट आपको अलग अलग जो है छूट रहती है, एक्स आर्मी ऑफिसर की अलग छूट रहती है। तो ये सारी चीज़ों को आप लोग पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होगी। एग्ज़ाम किस तरीके से होगा यहाँ पर आप देख सकते हैं, जिसमें कि चालीस प्रतिशत जो रहता है आपका क्वालिफाइंग रहता है, ओबीसी और इसके लिए पैंतीस प्रतिशत और एस सी एस टी के लिए तीस प्रतिशत जो है क्वालिफाइंग आपका रहता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। इसके बाद हम बात करेंगे रिजल्ट किस तरीके से आएगा और इम्पोर्टेंट डेट्स। तो AIIMS Raebareli का जो फॉर्म है वो किस तरीके से भरा जाएगा, तो ये सारा वीडियो आपको इसी चैनल में देखने को मिलेगा। तो ये भी हम जल्द से जल्द आएंगे, कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करें कि किस तरीके से फॉर्म फिलअप करना है, उसकी वीडियो लाए तो वो हम आपको अपलोड कर देंगे, ठीक है। सत्रह तारीख से फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और अक्टूबर तक ये फॉर्म भरे जाएंगे, ठीक है। सितंबर, अक्टूबर, सोलह सितंबर तक ये आप लोग फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो कोई भी अपडेट चाहिए तो वो आपको हम जल्द से जल्द प्रोवाइड कराएंगे। तो ये आपका पूरा नोटिफिकेशन रहेगा जिसमें कि आप लोग फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। उत्तर प्रदेश रायबरेली के ये आपके फॉर्म आए हैं। Syllabus पर देखिए अलग-अलग पोस्ट के अलग-अलग Syllabus रहेंगे, तो उसके लिए डिटेल वीडियो पर एक सब्जेक्ट के हिसाब से हम आपके लिए लाएंगे। तो आप लोग चैनल के साथ बने रहिए, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप कोर्स परचेस करना चाहते हैं तो उसका जो लिंक है वो यहाँ पर आपको व्हाट्सअप नंबर दिख रहा होगा, तो इस नंबर पर आप लोग व्हाट्सअप में मैसेज करके छोड़ दें कि आपको जो है कोर्स चाहिए, कोर्स चाहिए तो कोर्स की जो प्राइसिंग है वो आपकी टू डबल नाइन रहेगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।